बुलिटन की शुरुवात करने से पहले हात्रस से बड़ी खबर ने लेते हैं आपको बता दे कि हात्रस में गुडिया से रेपकान का मामला जो है उसमें एक नय खुलासा हुआ है पीडित के घर के बाहर कुड़ा डालने का अक्रोश भीम आर्मी परमुख चंदरशेखर ने रोज परगट किया है आपको बता दे कि डियम को कुड़ा करकट भेट करेंगे चंदरशेखर का कहना है भीम आर्मी परमुख चंदरशेखर ने रोज परगट कर दिया है बतादे कि D.E.M को कूडा करकट भेट करने की तैयारी कर चल रही है चंदरशेकरने कहा है आपको बतादे कि इस वक्त की बड़ी खवर जो आ रही है हातरस से हातरस की गुडिया से रेब कांट का मामला जो है वो सामने आया है पीडित के घर के बाहर कूडा डालने का अक्रोश जो है वो बतादे आपको कि D.E.M को कूडा करकट भेट करने की तैयारी चल रही है हातरस की गुडिया जो है उसमें मामला सामने आया है आपको बतादे कि पीडित के घर कूडा तिरकट डालने की तैयारी चल रही है मतुरा में डिंगू की 11 नई मरीज सामने आये है और बुखार की से जो आपको बतादे कि इस वक्त की मतुरा से बड़ी खवर आ रही है और वाईरल बुखार से दो मासूम बच्चों की मौत भी बताई जा रही है इस वक्त की बड़ी खवर हम मतुरा से आपको बता रहे हैं जहां पर दो बच्चों की मौत हो गई है पुखार से इसापूर गाउं के दो मासूम बच्चे बताये जारे हैं 6-8 साल के मासूम बच्चों की मौत हो चुकी है इस बच्चों की मौत हो चुकी है और डेंगू के 11 नए मरीज मामले सामने आगे केंदर सरकार ने गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट में बताया कि अगर कोई व्यक्ति कुरोना वाइरस से संक्रिमित होने की पुष्टी होने के 30 दिन के अंदर आत्मत्या कर लेता है तो उसकी मौत कुरोना से हुई मौत से ही गिना जाएगा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में बताया कि आपको बता दे कि परिजनों को सरकारी दिशा निर्देश के मुताबिक कई हजार रुपे की अनू ग्रह राशी दिया जा सकता है सुप्रिम कोट में अनु सुनवाई के दोरान सरकार ने ये साफ कर दिया कि कुरोना जांच होने या संक्रमन की पुष्टी होने से 30 दिनों के अंदर अगर किसी मरीज की मौत हो जाती है तो इस मित्यू को महामारी से जोड़ी हुई मित्यू माना जाएगा सरकार ने ये भी साफ कर दिया है कि जरूरी नहीं है कि मौत अस्पताल में ही हो मौत कहीं भी हो सकती है आपको बता दे कि जस्टिस M.R. शाह और जस्टिस M.S. वोपन्ना की बैंच को केंदर सरकार की और से इस बात की जानकारे दे गई सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में साफ किया कि अगर कोई व्यक्ति कुरोना से संक्रमित हो जाता है और 30 दिन के अंदर अगर आत्महत्या कर लेता है तो उनकी मौत कुरोना संक्रमित व्यक्तियों में ही होगी सुप्रीम कोट वकील गौरव कुमार बंसल और कुरोना से अपने मरीजों को खोने वाले कुछ लोगों की याचिका पर सुनवाई कर रहा था मित्योकों की परिजनों की और से वकील जो हैं वो सुमीर शोणी पक्ष रख रहे थे सुप्रिम कोट में याची का दायर कर महामारी से मरने वाले लोगों के परिजनों ने मुआवजे की मांग की थी बिजेपी के सहयोगी और निशाद पार्टी के अध्याच संजे निशाद लखनव में बिजेपी दफ्तर पहुंचे जिस से दोरान उन्होंने उत्तर परदेश विधानसभा चुनाओ को लेकर बड़ा बयान दिया संजे निशाद ने कहा कि बिजेपी में विल्ले नहीं करेंगे निशाद पार्टी अलग से अपने पार्टी चिन्न से चुनाव लड़ेगी बता दे कि UP चुनाओ को लेकर लखनओ में बिजेपी की बड़ी बैठक चल रही है आज बिजेपी के UP चुनाओ परभारी और केंद्रिय मंतरी धरमेंदर परधान की संजे निर्शाद के साथ बैठक है मिशन 2022 को लेकर बिजेपी ने तेयारी तेज कर दी है थोड़ी देर में UP चुनाओ परभारी की प्रेस कॉंफरेंस भी है निशाद समुदाए में अच्छी पकड़ वाले संजे निशाद बिजेपी के साथ मिलकर निशाद समुदाए को जोड़ने में जुटे हैं जिसके चलते उन्होंने निशाद आरक्षन उत्साहन रथ यात्रा की शुरुवात की है गुरुवार को कानपूर देहात में निशाद ने कहा कि वोटरों को उनकी ताकत का एहसास कराना चाहते हैं वोटर अभी बेहोश हैं जिसे होश में लाना है निशाद समुदाएन ने सविधान में महतपून भूमी का भी निभाई है आपको ये भी पता दे कि सविधान ने सभी को बराबरी का दर्जा भी दिया है लेकिन अभी तक निशाद समुदाई को समाज में वो स्थान नहीं मिला और ना ही किसी पार्टी ने दिया लेकिन विजेपी से उनकी उमीद बंधी हुई नजरारी है और वो विश्वास रखते हैं कि भारतिय जनता पार्टी के साथ जोड के वो निशाद समुदाई के लिए कुछ कर पाएंगे बिहार में पंचायत चुनाव के पहले चरण में ग्राम पंचायत सदसे ग्राम कचहरे पंच मुखी आसर पंच पंचायत समीती सदसे और जिला परिशत के पदों के लिए मतदान जारी है इसमें 11 दुश्मलव 48 लाग मतदाता अपने मतदिखार का परियोग कर रहे हैं कई जगा मतदान विलंबो से शुरू हुआ तो कुछ जगा अभी भी परिशानी है मुंगेर के तारपूर के दो बूतों पर इवियम बार-बार खराब हो जाता है पहले चोरण में 10 जिलों के 12 परिखंडों में 15,328 परियाशी ने कई पदों के लिए नामांकन पद्र दाखिल किया था जिनमें 858 जो है वो पद मिले थे आपको यह भी बता दे कि बाका जिले के मध्य विज्ञाले लगाए पोनन्त मध्य विज्ञाले पड़िया और बूत मध्य विज्ञाले कुर्मा में जिले परिशद सदस्य बूत पंचायत भवन चंदादी नी और में पंचायत समीती सदस्य बूत सदस्य और विज्ञाले रणगाओं में वाड सदस्य और बूत प्रात्मिक विज्ञाले सिताचक में मुख्य के सीउ बदले गए बहुत 172 पर जिला परिशत सदस्य और पंचायत स्मिती सदस्य दोनों के C.U. बदले गए हैं तेजसी यादू ने गुरुवार को कहा कि उनकी बहु और साला कुछ कमपनियों के आपको बता दे कि निर्देश दिये हैं PhD के निर्देश कहते हैं कि कमपनी को सरकारी कार्यों का अनुभव होना चाहिए उनकी कमपनी के पास इस तरह का कोई अनुभव नहीं है वहीं उपमुख्यमंत्री ने तेजस्मी के इस बयान पर जवाब देते हुए सभी आरोपों को सीरे से खारिज कर दिया है परिसाद ने कहा कि वो कहते हैं कि मेरी बहु और साला एक संगठन को संबधित हैं मेरे दामाद पर भी आरोप लगाए मेरे परिवार का कोई भी सदसे इससे किसी तरह का कोई संबध नहीं रखता है इससे पहले बुदवार को तेजस्वी यादव ने आरोप लगाया था कि उप मुखे मंतरी तारकिशोर परिसाद के परिजनों को करोडों रूपे के ठेके दिये गए हैं उन्होंने कहा कि ये ठेके राज्ये के हर घर में टंकी का पानी पहुचाने के शुरू की गई है हर घर नल जल योजना के तहत दिये गए हैं तेजस्वी ने इसकी जाच के मांग करते हुए कहा कि परिसाद के मंतरालिय की भी जाच की जानी चाहिए जेडियों से संबंध रखने वाले कई लोगों को साथ निश्चे के तहत कई योजनाओं में ठेके मिले हैं उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नितिश कुमार को अपनी अंतरात्मा जगानी पड़ेगी अमेरिकी दोरे पर गए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी आज राश्चिपती जो बाइडन से मुलाकात करेंगे भारते समय के अनुसार वाइट हाउस में राद साड़े आठ बजे पीम मोदी बाइडन की रिपक्षिय जो है मुलाकात होगी राश्चिपती बनने के बाद बाइडन पहली बार पीम मोदी की मेजबानी करते हैं करने वाले हैं आपको इभी बता दे कि बाइडन से मुलाकात के बाद पीम मोदी कवार्ट में यानि अमेरिका जापान औस्टेलिया के साथ रात साड़े ग्यारा बजे वाइड हाउस में ही बैठक करेंगे कवार्ट में चीन पाकिस्तान और तालिबान पर नकेल कैसी जाएगी चीन के खिलाफ कवार्ट देश कैसे आर्थिक से लेकर सम्रिक मोर्चे पर चक्रुवियु तियार कर सकते हैं कवार्ट देशों की कुल अर्थ विवस्ता है 2284 लाग करोड जबकि चीन की अर्थ विवस्ता 1105 लाग करोड है कवर्ड दिशों की एक्टिव सेनिक की संख्या 31,55,000 है जबकि चीन की एक्टिव सेना जो है सिर्फ 21,85,000 है इसी तरह कवर्ड के पास कुल 17,557 सेन्य एरक्राफ्ट हैं जबकि चीन के पास सिर्फ 3260 सेन्य एरक्राफ्ट हैं कवर्ड के पास 1082 अटैक हेलिकॉप्टर हैं चीन के पास सिर्फ 327 हैं कवर्ड के पास 11,893 टैक्स हैं चीन के पास 3,205 हैं कवर्ड के पास 111 समरीन हैं और चीन के पास 79 जो हैं वही हैं और तो सेन्य नहाजा से कवर्ड के चारो देश चीन पर भारी हैं इसलिए चीन कवोर्ड के चिढ़ा हुआ है आपको बता दे कि चीन की हुकूमत कवोर्ड से हतियाई हुई है और N.A.T.O. भी बता चुकी है दुनिया के नक्षे पर भारत, अमेरिका, जापान, औस्टेलिया मिलकर एक चत्रभुज बनाते हैं इसलिए इसे कवोर्ड कहा गया है इन देशों के बीच ही आता है हिंद महासागर और परशांत महासागर का वो हिस्सा जहां चीन अतिकर्मन करना चाहता है इस इलाके में उसने मयामार, थाइलेंड, श्री लंका जैसे देशों सैनी को सुविधाई दी हैं मयामार, बंगला देश और श्रीलंका जैसे देशों के पोर्ट तक बनाए लेकिन चीन के दिन अब लदने वाले हैं क्योंकि विकास के नाम पर विनाश सीला जो है वो प्लैन कर रहा है चीन उस पर कवोर्ड लगाम लगाने में शक्षम है राय बरेली के हर चंदरपुर इलाके में उस वक्त हड़कम मच गया जब दबंगों ने लाइसेंस बंदूग से एक यूवक की हत्या कर दी यूवक की हत्या के बाद इलाके में संसनी मच गई मौके पर अपर पुलिस अधिक्षक सहित लगभग आधा दरजन थानों की पुलिस ने पहुचकर मोर्चा समाला तब कहीं जाकर ग्रामीड और परिजन्स शोव को पोस्ट माटम के लिए राजी हुए आपको बता दे कि दिल देला देने वाला ये मामला हरचंत्र पुर्थाना छेतर के गड़ी खास के प्रधान लक्षमी कांत के गेस्ट हाउस का बताया जा रहा है गेस्ट हाउस में दो लाइसेंसी बंदूके रखी हुई थी बताया जा रहा है कि देर शाम राजवीर नाम के एक यूवक और उसके साथी ने लाइसेंस बंदूक से उसे गेस्ट हाउस में रहने वाले शुभम की गोली मार कर निर्मम हत्या कर दी हत्या की खवर के बाद गेस्ट हाउस के सभी सामने आये हैं आपको बतादे कि ग्रामेड का हुजूम उमर पड़ा है भीड को बेकाबू देख छे थानों की पुलिस फोर्स के साथ अपर पुलिस अधिक्षक विश्वजीत श्रिवास्तव ने भी मोर्चा सम्हाला घंटों की मशक्कत के बाद उपरिजनों और ग्रामेडों को मिर्तक के शव का पोस्ट मार्टम कराने के लिए राजी किया गया भारत में करोना एक्टिव केस घटकर करीब 3 लाख हो गए हैं स्वास्त मंतराले की और से शुकरवास उभात जारी किये गए आखडों के अनुसार पिछले 24 घंटे में 31,382 नई करोना केस जो हैं वो सामने आए हैं और 318 करोना संक्रमितों की जान चली गई है वहीं 24 घंटे में 32,542 लोग करोना से ठीक भी हुए हैं यानि 14,078 केस जो हैं वो सामने आए हैं को बता दे कि केरल में कल कोविट के 19,682 नई मामले सामने आने के साथ ही करोना वाइरस से संक्रमित लोगों की कुल संख्या बढ़कर 45,390,310 हो गई है राज्य में 152 मरीजों की मौत के बाद मृतकों की तादाद 24,191 हो गई है राज्य में कोविट के उपचार धीन मरीजों की संख्या 1,60,046 है और करोना महमारी की शुरुवात से लेकर आप तक कुल 3,35,94 जो हैं संक्रमित हुए हैं इन में से 4,46,368 लोगों की मौत हो चुकी है अच्छी बात यह है कि आप तक 3,28,48,000 लोग भी ठीक हुए हैं देश में करोना एक्टिव केस की संख्या करीब 3,00,000 है बताई जा रही है जिनका इलाज अभी भी चल रहा है आपको बता देगी केंद्रिय स्वास्ति मंत्राले ने बताया कि 23 सितंबर तक देश भर में करोना एक्टिव केस मामले में दुनिया में भारत अब आठमी स्थान पर है कुल संक्रमितों की संख्या के मामले में भारत दूसरे स्थान पर है जबकि अमेरिका ब्राजिल और ब्राजिल के बाद मौत का आकड़ा भारत में जादा रहा प्राजिल